नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Realme Naso 50 vs Poco M5 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Naso 50 में 6.46 इंच जब की Poco M5 में 6.45 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विडि की बात करें तो Naso 50 में 2.97 इंच जब की Poco M5 में 2.99 इंच की विडि मिलती है बात करें थिकनेस की तो, नाजो 50 में 0.33 इंच जबकि पोको M5 में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि नाजो 50 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, नाजो 50 में 194 ग्राम्स जबकि पोको M5 में 201 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की नाजो 50 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Ips LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो नाजो 50 में 6.6 inches जबकी Poco M5 में 6.58 inches मिलती है Display Resolution नाजो 50 में 1080 by 2412 और Poco M5 में 1080 by 2408 मिलता है Screen to Body Ratio नाजो 50 में 84.88 प्रतिशत जबकी Poco M5 में 83.92 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो नाजो 50 में 400 पिक्सेल प्रति इंच जबकी Poco M5 में 401 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features Camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो नाजो 50 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Poco M5 की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Nazo 50 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और Poco M5 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते है अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है हार्डवेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे इंपोर्टन पार्ट है उसकी डिटेल्स देखते हैं GPU दोनों फोन में सेम ही Mali G57 MC2 देखने को मिलता है चिप सेट की बात करें तो Naso 50 में MediaTek Helio G96 और Poco M5 में MediaTek Helio G99 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों फोन में सेम ही दो वेरियंट देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 4GB, 6GB की RAM मिलती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही दो वेरियंट देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 64GB, 128GB की स्टोरेज मिलती है Expandable Memory की बात करे तो, Nazo 50 में अप्टु 256GB जबकि Poco M5 में अप्टु 512GB है Operating System की बात करे तो, Nazo 50 में Android V11 जबकि Poco M5 में Android V12 देखने को मिलती है Battery की बात करे तो, दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अईए अब Main Feature को देखते है Colors की बात करे तो, Nazo 50 में 2 Colors जबकि Poco M5 में 3 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करे Price की तो, Nazo 50 में 2 Variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 12,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 15,499 रूपीज में मिल जाता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme Nazo 50 में 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Poco M5 की तो उसमें 6 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करे है Result की तो Display में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Nokia G21 है दूसरा IQ Z6 5G है तीसरा Samsung Galaxy F23 5G है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Oppo A76 है और ये सारे फोन की Details आपको Description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना